Welcome friends, Sanjeevani series RBSE class twelfth में आपका स्वागत है। आज हमने इसमें पेनोरमा के आपके four into two equal to eight marks यानी कि आठ नंबर के आपके आने वाले उन क्वेश्चंस का कलेक्शन किया है जो कि आपको अब शेष रहे इन कुछ ही दिनों में आपको अच्छे मार्क्स दिलवाएं। मोस्ट इम्पोर्टेंट सेलेक्टेड क्वेश्चंस हैं, आप इन्हें ज़रूर से याद करके जाएं। आशा है इनमें से कुछ क्वेश्चंस आपको वहाँ मिल सकते हैं। पहला क्वेश्चन हमने लिया है love across the salt desert से। क्वेश्चन है who was Zaman and what type of man was he. Zaman कौन था और वो किस प्रकार का व्यक्ति था। आंसर है Zaman was a clever old smuggler. वो बहुत चालाक और बूढ़ा स्मगलर था, तस्कर था। He had the experience of a hundred illegal trips to Sindh. वो सिंध की सैकड़ों अवैध यात्राओं का अनुभव रखता था। Without his support no one could cross the Rann. उसकी सहायता के बिना कोई भी वो जो रन था वहाँ का रेगिस्तान, उसे कोई पार नहीं कर सकता था। क्वेश्चन नंबर टू हमने लिया है ट्रबल इन बोहेमिया से। क्वेश्चन है why did Miss Adler expect Holmes any day. Miss Adler Holmes का किसी भी दिन आने की क्यों आशा कर रही थी। Answer Miss Adler was very intelligent lady. वो बहुत बुद्धिमान महिला थी। She knew that the king would go to Holmes to take photograph and letters back from her by his help. वो जानती थी कि राजा होम्स के पास जा सकता है उसके पत्रों को और फोटोग्राफ को उससे वापस लेने के लिए उसकी सहायता मांगने वहां जा सकता है। So she expected Holmes any day. इसलिए वो होम्स को किसी भी दिन आने की आशा कर रही थी। क्वेश्चन नंबर तीन हमने लिया है डेड मैन्स पाथ से। क्वेश्चन है what penance was prescribed by diviner. भविष्य दृष्टा द्वारा क्या प्रायश्चित बताया गया। आंसर है the diviner prescribed heavy sacrifices. जो भविष्य दृष्टा था उसने भारी सेक्रीफाइस यानी कि बलिदान बताया। He told the villagers that the ancestors were insulted by the fence. उसने गांव वालों को बताया कि आपके जो पूर्वज हैं, ये जो फेंस यानी जो बाड़ाबंदी की है, इससे उनकी इंसल्ट हुई है, अपमान हुआ है। They were greatly angry upon the village. वो गांव के लोगों से बहुत अधिक नाराज हो गए हैं।
By heavy sacrifices the ancestors could be pacified. आपको भारी कीमत चुकानी पड़ेगी और तभी आपके जो पूर्वज हैं उन्हें आप पैसिफाइड कर सकते हो, शांत कर सकते हो, राजी कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर फोर हमने लिया है the gift of the Magi से। क्वेश्चन है what gifts did Della and Jim purchase for each other. Jim और डेला ने एक दूसरे के लिए क्या उपहार खरीदे थे? आंसर है Della bought a beautiful fob chain for Jim. Della Jim के लिए एक सुंदर फोब चेन लेकर आई थी। Jim bought a set of beautiful combs for Della. और जिम डेला के लिए एक सुंदर कंघों का सेट लेकर आया था। The combs were made of, जो कंघे थे वो बने हुए थे pure tortoise shell with jewelled rims. वो कछुए के सेल यानी कि कवच से बने हुए थे जिनके किनारों पर जड़ाई हो रही थी। क्वेश्चन नंबर फाइव हमने लिया है why did Mister Hamel say that it was his last lesson. ये the last lesson से लिया है। मिस्टर हेमल ने क्यों कहा कि वह उनका अंतिम पाठ था? Mister Hamel said that it was his last lesson because an order had come from Berlin to teach only German in the schools of Alsace and Lorraine. क्योंकि बर्लिन से एक आदेश आ गया था जिसमें कहा गया था कि अब अल्सेक और लोरेन के विद्यालय में केवल जर्मन भाषा पढ़ाई जाएगी। He was French teacher, वो फ्रेंच के टीचर थे। So he had to leave the school, इसलिए उन्हें विद्यालय छोड़कर जाना पड़ा। क्वेश्चन नंबर सिक्स हमने लिया है the red trap से। क्वेश्चन है why did the pedlar not undeceive the iron master. यानी कि फेरी वाले ने लोह के जो मालिक था, लोहपति था, उसको अनडिसीव क्यों नहीं किया? यानी कि जो उसको गलतफहमी हो रही थी उसको दूर क्यों नहीं किया? वो उसको उनका पुराना मित्र समझ रहा था, फेरी वाले को अपना साथी समझ रहा था। ये बात उसने उसे क्यों नहीं बताई कि उसका साथी नहीं था? आंसर है the peddler did not undeceive the iron master knowing that he was not his old acquaintance. फेरी वाले ने लोहपति को ये जानकारी नहीं दी, उसका जो वहम था, जो गलतफहमी थी वो दूर नहीं की, जबकि उसे ये पता था कि वो उसका पुराना मित्र नहीं था। In the greed that the iron master might throw some coins at him, इस लालच में आकर कि हो सकता है लोहपति कुछ सिक्के उसकी तरफ उछाल दे, फेंक दे। By taking pity on his poor condition, उसकी गरीब स्थिति को देखते हुए।
क्वेश्चन नंबर सेवन हमने लिया है the portrait of a lady से। क्वेश्चन है what was the last sign of physical contact between the author and the grandmother? शारीरिक संपर्क का लास्ट साइन दादी अम्मा और लेखक के बीच क्या था? आंसर है the last sign of physical contact between the author and the grandmother was when he went to abroad she kissed his forehead at the railway station. उन दोनों के बीच में शारीरिक रूप से संपर्क का जो लास्ट अंतिम साइन था, प्रतीक था, वो था कि दादी माँ ने जब वो एब्रोड यानी विदेश गया था, शी किस्ड his forehead, उसने उसके ललाट को चूमा था रेलवे स्टेशन के ऊपर। क्वेश्चन नंबर एट, ये लास्ट ही हमने लिया है स्वयंवरा से। Whom did the princess choose as her husband and why? राजकुमारी ने किसे अपना पति चुना था और क्यों? इसका आंसर है the princess chose the man her husband who had accepted his defeat. राजकुमारी ने उस व्यक्ति को अपना पति चुना जिसने कि अपनी हार को एक्सेप्ट कर लिया, स्वीकार कर लिया। She chose him because he thought of the girl on equal terms. उसने उसे चुना क्योंकि उसने लड़की को भी उसके समान महत्व दिया था, उसके समान समझा था। Only he accepted that he was beaten fairly. केवल उसी ने यह स्वीकार किया कि उसे ईमानदारी से हराया गया है। फ्रेंड्स, ये एक प्रयास है आप लोगों की सफलता के लिए और आप अच्छी मेहनत करें, अच्छी मेहनत करके एग्जाम देने जाएं और अपने चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Best of luck all of you. Thank you.